हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कॉलम casting जब हम करते हैं तो उसमें जो हम सरिया बांधते हैं और जो हम रिंग यूज करते हैं उसमें हम क्या मिस्टेक करते हैं। जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है कि मैं एक साइट विजिट करने के लिए आया था और यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें तो बहुत अच्छी तरीके से करी जा रही हैं, लेकिन यहाँ पर कॉलम और जो रिंग किया बांधा गया है उसमें एक मिस्टेक किया गया है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि ये जो कंस्ट्रक्शन साइट है ये ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर कास्ट होना है। ग्राउंड फ्लोर में कुछ कुछ मिस्टेक हुई थी जिस पे मैंने वीडियो बनाया है, अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को विजिट करिए। और अब जो ये फर्स्ट फ्लोर बनाया जा रहा है, इस फर्स्ट फ्लोर में अभी स्लैब की casting हुए जो सिर्फ एक या एक हफ्ते के आसपास हुआ है, एक हफ्ते या आठ दिन हुआ है। अब उसके बाद जो है हम सिर्फ कॉलम की casting का काम कर रहे हैं, क्योंकि इसके बाद हमें क्या करना है कि सिर्फ कॉलम की casting करनी है और उसके बाद स्लैब की casting कर देनी है। ब्रिक वर्क हम अपना बाद में करेंगे, क्योंकि जब आप फ्रेमिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं तो आपका तरीका भी यही है। फ्रेमिंग स्ट्रक्चर का मतलब यही होता है कि पहले फ्रेम तैयार होता है, उसके बाद जो है उसके पार्टीशन वॉल्स, मेंस वॉल्स, ये सब किए जाते हैं। पहले हमको क्या करना होता है, कॉलम करना होता है, फिर कॉलम के बाद अपना जो है स्लैब बीम पड़ता है, स्लैब बीम के बाद स्लैब ढाली जाती है और उसके बाद जब शटरिंग खोली जाती है तो उसके बाद अपना ब्रिक वर्क किया जाता है। तो जब कॉलम की casting करी जा रही है, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, तो इसमें एक दो कॉलम ऐसे थे जो बिल्कुल स्ट्रेट नहीं है, मतलब कि स्टार्टअप नहीं बनाया गया है। स्टार्टअप क्या होता है मैं किसी आपको नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अभी हम बस बात करते हैं कि यहाँ पर मिस्टेक क्या करी गई है। तो यहाँ पर जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है कि कॉलम कास्ट कर दिया गया है और जो उसके ऊपर आपको जो रिंग दिख रहे हैं, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये रिंग सारे के सारे रिंग एक ही डायरेक्शन में लगे हुए हैं। तो ये जो रिंग की ज्वाइंट होती है, पहले तो एक यही मिस्टेक है, क्योंकि इस तरह का हमें रिंग नहीं चाहिए। रिंग हमें कैसा चाहिए आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होगा, कुछ इस, कुछ इस तरह का हमको रिंग Sttirup यूज करना चाहिए। जो वो जो रिंग होते हैं उसमें हुक्स बने होते हैं और हुक्स वाले रिंग ही हमें कंस्ट्रक्शन में यूज़ करना चाहिए, क्योंकि वो अच्छी तरीके से concrete से बैंड बना लेता है। और लेकिन जो यहाँ पर हुक्स यूज़ किए गए हैं वो बिल्कुल 90 डिग्री पर हैं और एक दूसरे से मिले हुए हैं।
तो इस तरह का आपको रिंग Sttirup नहीं यूज करना है। पहला मिस्टेक तो ये है। दूसरा मिस्टेक ये है कि जो रिंग का प्लेसमेंट किया गया है ये बहुत गलत तरीके किया गया है। जो भी रिंग की ज्वाइंट होती हैं कभी भी उनको एक ही डायरेक्शन में नहीं रखते हैं, उनको हमेशा अल्टरनेटिव डायरेक्शन में रखते हैं। एक को अगर लेफ्ट में रख दिया तो एक को राइट में करेंगे, एक को आगे किया तो एक को पीछे रखेंगे। कुछ इस तरह का हमें पोजीशन उनको देना होता है। अब ऐसा करते क्यों हैं? रिंग का मेन काम होता है आज जब भी लोड आए कॉलम पर तो वो सरियों को खुलने ना दे। ये हमारे रिंग का काम होता है, अगर मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं तो। लेकिन अगर रिंग के जो जॉइंट्स हैं, जो Sttirup का जॉइंट है, अगर वो कॉलम के एक ही तरफ रहेगा और जब लोड आएगा तो चांसेस होते हैं कि वहाँ से जो आपका Sttirup है वो फैल जाए और कॉलम वहाँ से खुल सकता है और कॉलम टूट सकता है। इसकी वजह से हमें इस प्रॉब्लम को ही काउंटर करने के लिए जो अब Sttirup बनाए गए उसमें 135 डिग्री का हमें हुक्स बनाया गया दोनों साइड्स, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। उस तरह का हुक्स क्या होता है कि वो concrete के अंदर जा कर के बिल्कुल अच्छी तरीके से concrete में फिक्स हो जाता है। अगर हम प्रॉपर उसको कॉम्पैक्शन दें, प्रॉपर अगर हम वाइब्रेटर का यूज करें तो वो बहुत ही अच्छा एक बॉन्ड बनाता है। और अल्टरनेटिव पोजीशन हमने हम क्यों देते हैं, मैंने आपको बताया कि जब भी लोड आएगा तो वो कॉलम के सरिये को खुलने नहीं देगा। ये हमारा सबसे बढ़िया तरीका है, सबसे बेस्ट तरीका है कंस्ट्रक्शन में Sttirup रिंग यूज़ करने का। मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि आपको Sttirup अगर आप मैनुअली बनवा रहे हैं तो आपको किस तरह से बनवाना है। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप चैनल विजिट करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। क्योंकि दोस्तों सब जब भी लोग कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं तो सीमेंट कैसा लाना है, अच्छा से अच्छा लाते हैं लोग। सरिया का क्वालिटी लोग बहुत अच्छी तरीके से पहचान लेते हैं। प्रॉब्लम कहाँ आती है कि इसको एग्जीक्यूट कैसे करना है। तो जब आप आपको हमेशा कहा जाता है कि जब भी आप कंस्ट्रक्शन का काम करवाएं तो एक अच्छे मिस्त्री या अच्छे कॉन्ट्रैक्टर को हायर करें और एक अच्छे इंजीनियर या फिर आर्किटेक्ट से उस प्लॉट का ड्राइंग तैयार करवाएं और उस इंजीनियर के सुपरविज़न में ही कंस्ट्रक्शन के काम को करें। कंस्ट्रक्शन का काम अगर इंजीनियर के सुपरविज़न में होता है तो उसकी सबसे अच्छी बात यह है कि उसमें छोटी से छोटी मिस्टेक को भी नहीं होने दिया जाता है। इंजीनियर हर एक एक चीज़ को कैलकुलेट करता है, आपका टाइम बचाता है और कम टाइम में एक बेहतर काम करके आपको इंजीनियर दे सकता है। तो इसीलिए जब भी आप कंस्ट्रक्शन का काम कराएं तो इंजीनियर का सुपरविज़न ज़रूर करें।
दोस्तों, इस वीडियो को आप शेयर करिए। लोगों में अवेयरनेस ना होने की वजह से लोग ज़्यादा मिस्टेक कर रहे हैं। दोस्तों, वीडियो को शेयर करना बहुत ज़रूरी है। और अगर दोस्तों मेरे चैनल पर नए हैं और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। Thank you.